सबसे पहले STSTICS का डेफिनेशन दिया हुआ, क्या दिया हुआ? STSTICS का डेफिनेशन दिया हुआ। बोला क्या, अगर कहा गया है कि सांख्यिकी की अगर बात करें, क्या किसकी बात करें, सांख्यिकी की बात करें, तो सांख्यिकी शब्द का अंग्रेजी नाम, सांख्यिकी शब्द का अंग्रेजी नाम STSTICS की उत्पत्ति लैटिन भाषा के स्टेटस से हुई है। नहीं, STSTICS जो निकला है वो कहाँ से निकला है? तो सर STSTICS निकला है हमारे लैटिन भाषा का एक शब्द है स्टेटस। स्टेटस किससे? STATUS, status से निकला हुआ है, जिसका अर्थ होता है राज्य गणित। जिसका क्या मतलब होता है? राज्य गणित। अब ये राज्य गणित क्यों कहते हैं? तो बोला कि प्रारंभ में, मतलब हम अगर बात करें बहुत सालों पहले की बात करें तो प्रारंभ में सांख्यिकी का तात्पर्य गणित के उस अंग के रूप में होता था जिसके अंतर्गत किसी राज्य के आय व्यय एवं अन्य आंकड़ों को प्रस्तुत किया जाता था। बोला कि अगर हम स्टार्टिंग की बात करें, जब तक क्या थी, हम स्टार्टिंग की अगर हम किसकी बात करें, स्टार्टिंग की बात करें तो स्टार्टिंग में सांख्यिकी को गणित का ही एक अंग माना जाता था। क्या माना जाता था? गणित का ही एक अंग माना जाता था, जिसके अंतर्गत किसी राज्य, एक राजा का राज्य है, उस राज्य से संबंधित, उस राज्य से संबंधित जो आय व्यय होते थे, क्या होते थे? आय और व्यय एवं अन्य आंकड़ों को क्या किया जाता था? प्रस्तुत किया जाता था। किसके माध्यम से? STSTICS के माध्यम से। किस माध्यम से भाई? STSTICS के माध्यम से। इतनी बात क्लियर। क्यों कहा जाता है राज्य गणित? आप कहोगे कि आपको पूछेगा STSTICS की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, आप बोलोगे कि इसकी उत्पत्ति ना लैटिन भाषा के एक शब्द स्टेटस से हुई है। बोलेगा ठीक है, लेकिन स्टेटस का हिंदी मतलब क्या है? तो हिंदी मतलब है राज्य गणित। उसका हिंदी मतलब क्या था? राज्य गणित। अब बोलेगा तुम पढ़ रहे हो सांख्यिकी, तुम बोल रहे हो कि यह क्या है? राज्य गणित है, इसका क्या मतलब? तो इसका मतलब है कि आप कहिएगा कि बहुत समय पहले की बात है कि जब सांख्यिकी को क्या माना जाता था, सांख्यिकी को क्या माना जाता था? सांख्यिकी को गणित का ही एक अंग माना जाता था। क्या माना जाता था? सांख्यिकी को गणित का ही एक अंग माना जाता था। और इसके अंतर्गत किसी राज्य के आय व्यय एवं अन्य आंकड़ों को प्रस्तुत किया जाता था। उसके आय व्यय और जो कुछ अन्य आंकड़े होते थे उसको प्रस्तुत किया जाता था। अगर वर्तमान परिप्रेक्ष्य की बात करें, वर्तमान परिप्रेक्ष्य का मतलब कि अभी की स्थिति की बात करें तो सांख्यिकी एक व्यापक विषय बन चुका है। अब इसको गणित के अंदर रहने की जरूरत नहीं है। पहले यह गणित का एक अंग था। प्रारंभ की बात करें तो सांख्यिकी क्या थी? सांख्यिकी गणित का ही एक अंग था। कि क्या था वो? गणित का ही एक अंग था।
लेकिन अब अगर वर्तमान परिप्रेक्ष्य की हम बात करते हैं तो सांख्यिकी क्या बन गया, एक व्यापक विषय बन गया, एक बहुत डेवलप, नहीं, उसका रेंज बहुत ज़्यादा बढ़ गया, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड हो गई हैं। अब ये एक व्यापक विषय बन चुका है जिसका श्रेय किसको जाता है, गॉटफ्राइड ऑकेनवाल जी को। किसको जाता है? गॉटफ्राइड ऑकेनवाल जी को। जैसे हमने पढ़ा है कि जो लेखांकन, मतलब जो हमने द्वि अंकन प्रणाली पढ़ी है, लेखांकन पढ़ा है हमने, तो लेखांकन भी क्या था, पहले गणित के अंदर ही था। किसने अलग किया? तो लुकास पेसियोली जी ने, इसीलिए उन्हें फादर ऑफ अकाउंटिंग कहते हैं। ठीक वही चीज गणित के अंदर से किसने, गॉटफ्राइड ऑकेनवाल जी ने किसको निकाला, सांख्यिकी को निकाल करके बाहर किया, जिन्हें सांख्यिकी का क्या माना जाता है, सांख्यिकी का जनक माना जाता है, फादर ऑफ STSTISTICS कहा जाता है। क्या कहा जाता है उनको? Father of statistics. Clear यहां तक बात कि फादर ऑफ STSTISTICS किसको कहते हैं? गॉटफ्राइड ऑकेनवाल। क्या नाम था उनका? गॉटफ्राइड ऑकेनवाल नाम था, ऑकेनवाल जी। ठीक है, वो क्या है? फादर ऑफ STSTISTICS है। क्या है वो? फादर ऑफ STSTISTICS है। क्लियर जी। इसके बाद कहा गया सांख्यिकी वह कला और विज्ञान है जिसके अंतर्गत अनुसंधान क्षेत्र से संबंधित समंकों का संकलन, वर्गीकरण, विश्लेषण एवं निर्वचन किया जाता है ताकि निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति की जा सके। अगर सांख्यिकी की बात करेंगे तो सांख्यिकी क्या है? एक कला है, विज्ञान है। कला और विज्ञान क्या होती है? तो वह विषय जिसको करने के लिए क्या लगता है आपको, वो करने के लिए सीखना पड़ेगा, आपको लर्निंग की जरूरत पड़ेगी। और विज्ञान मतलब जिसमें नियम होते हैं, क्या होते हैं? नियम होते हैं, फॉर्मूला होता है, तो वो क्या कहलाता है? विज्ञान कहलाता है। क्या कहलाता है? विज्ञान कहलाता है। तो सांख्यिकी वह कला और विज्ञान है जिसके अंतर्गत अनुसंधान क्षेत्र से संबंधित समंकों को, समंक मतलब इंग्लिश में क्या कहते हैं उसको? डेटा। क्या कहते हैं उसको? डेटा। हिंदी में क्या कहते हैं? समंक। हाँ, समंक। समंकों को क्या किया जाता है? संकलित किया जाता है। क्या किया जाता है? उसको इकट्ठा किया, संकलित किया जाता है, उसको वर्गीकृत किया जाता है, उसको विश्लेषण किया जाता है, उसका निर्वचन किया जाता है। निर्वचन, वर्गीकरण मतलब आपने डेटा क्या कर लिया, कलेक्ट कर लिया, फिर उसको बांटोगे ना, क्या करेंगे उसको हम बांटेंगे, तो आपने बांटा, उसको वर्गीकरण, उसको क्लासीफाई करना। फिर विश्लेषण आता है। क्या आता है भाई? विश्लेषण, एनालिसिस। क्या आती है? एनालिसिस आती है, विश्लेषण आता है। इसके बाद क्या आता है सर? इसके बाद निर्वचन आता है। क्या आता है? निर्वचन, इंटरप्रिटेशन आता है। क्या आता है?
इंटरप्रिटेशन आते हैं। क्या आती है? इंटरप्रिटेशन आती है, है ना। क्या आती है? इंटरप्रिटेशन आता है। ठीक, ये सारी चीजें किसमें आती है? सांख्यिकी के अंदर। किसके अंदर? सांख्यिकी के अंदर। ताकि जो हमारा निश्चित उद्देश्य है, ताकि क्या है, हमारा जो निश्चित उद्देश्य है उसकी पूर्ति की जा सके, उसको हम क्या कर सके, पूरा कर सके। बात क्लियर पूरा? कि सांख्यिकी वह कला और विज्ञान है जिसके अंतर्गत अनुसंधान क्षेत्र से संबंधित, किससे संबंधित? अनुसंधान क्षेत्र से संबंधित नहीं, किसको? अनुसंधान क्षेत्र से संबंधित जो समंक है उसको संकलित किया जाता है, उसको वर्गीकृत किया जाता है, उसको विश्लेषित किया जाता है एवं उसको इंटरप्रेट किया जाता है, ताकि जो हमारा निश्चित उद्देश्य है, क्योंकि जो डेटा हम कलेक्ट करते हैं तब वहाँ पर क्या होता है, हमारा एक निश्चित उद्देश्य होता है। क्या होता है? निश्चित उद्देश्य होता है, उसकी पूर्ति की जा सके, निश्चित उद्देश्य की क्या की जा सके, पूर्ति की जा सके। क्लियर यहाँ तक? चलिए, इसके बाद डेटा की बात की गई, समंक। तो समंक क्या होती हैं और कितने प्रकार की होती है? समंक क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, है ना। बोला कि समंक की बात करें तो बोला जब सूचनाओं को, किसको, सूचना को, जो इंफॉर्मेशन है उसको अंकों के रूप में व्यक्त किया जाता है। कोई भी आपके पास इंफॉर्मेशन है, उस इंफॉर्मेशन को किसके रूप में व्यक्त कर देना, उस इंफॉर्मेशन को सूचना, उस सूचना को डेटा के रूप में, अंक के रूप में व्यक्त कर देना। डेटा किसे कहेंगे? तो जब कोई आपके पास सूचना है, कोई आपके पास इंफॉर्मेशन है, उस इंफॉर्मेशन को आपने अंक के रूप में व्यक्त कर दिया। क्या कर दिया? अंक के रूप में व्यक्त कर दिया। तो बोला जब सूचनाओं को अंकों के रूप में व्यक्त किया जाता है उसे समंक कहा जाता है। क्या कहते हैं उसको? समंक कहते हैं। यह सांख्यिकी का मूल आधार है। जो स्टैटिस्टिक्स का बेस है ना भाई, वो क्या है? समंक। ठीक है, स्टैटिस्टिक्स का बेस कहाँ से शुरू होता है? समंक। बोलते हैं ना, घर बनाते हैं तो क्या करते हैं आप? नींव डालते हैं, बोलते हैं ना बेस बना रहे हैं, नींव बना रहे हैं। सेम चीजें स्टैटिस्टिक्स जो इतना बहुत वाइड सब्जेक्ट बन गया है, एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बन गई है, कैसे? तो इसका जो बेस है वो कहाँ खड़ा है? डेटा। डेटा ही नहीं तो स्टैटिस्टिक्स की हम क्या कर सकते हैं? कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। अगर डेटा नहीं है तो स्टैटिस्टिक्स नहीं हो सकते। तो इसीलिए बोल रहा है कि समंक को क्या कहा जाता है? सांख्यिकी का मूल आधार है, जिसका विश्लेषण करके उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयत्न किया जाता है। और जो हमारे पास समंक है उसको विश्लेषण करके, क्या करके, उसको विश्लेषण करके, एनालिसिस करके उसके उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयत्न किया जाता है। क्या किया जाता है? प्रयास किया जाता है ताकि हम उस जो हमारा उद्देश्य है उसको हम क्या कर सके, पा सके। जो आपका उद्देश्य है उस उद्देश्य को क्या कर सके, आप पूरा कर सके। क्लियर?
इसके बाद है समंक कितने प्रकार के होते हैं? समंक दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं समंक? समंक दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के समंक? दो प्रकार के। एक है प्राथमिक, प्राइमरी डेटा, ठीक है, प्राथमिक समंक, हाँ, और दूसरा क्या है? Secondary data. हाँ, एक है प्राइमरी डेटा, प्राथमिक समंक, और दूसरी हमारी सेकेंडरी डेटा, द्वितीयक समंक। दो तरह के होते हैं, प्राइमरी सेकेंडरी, प्राइमरी सेकेंडरी, ठीक है। सबसे पहले क्या पढ़ लिया, समंक किसे कहते हैं? तो जब सूचनाओं को अंकों के माध्यम से व्यक्त किया जाता है, किसके माध्यम से? अंक के माध्यम से व्यक्त किया जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे समंक कहते हैं। और यह सांख्यिकी का मूल आधार है जिसका विश्लेषण करके हम अपने निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति करते हैं। क्या करते हैं? जिसको विश्लेषण करके जो हमारे उद्देश्य हैं उसको पूरा करने का प्रयत्न किया जाता है, कोशिश की जाती है। समंक कितने प्रकार के होते हैं? तो समंक को बोलना है समंक सर दो प्रकार के। कितने प्रकार के होते हैं समंक? दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से दो प्रकार के होते हैं? तो एक होता है हमारा प्राइमरी डेटा, अनुसंधानकर्ता द्वारा पहली बार प्रारंभ से अंत तक बिल्कुल नए सिरे से एकत्रित समंक को प्राथमिक समंक कहा जाता है। जब कोई अनुसंधानकर्ता, अनुसंधान का मतलब रिसर्चर, जब हम लोग के मास्टर्स करेंगे, पीएचडी करेंगे, तो वहाँ पर क्या बन जाते हैं? शोधकर्ता बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं हम? शोधकर्ता बन जाते हैं, रिसर्चर बन जाते हैं। और वहाँ पर हमारा काम क्या होता है? सूचना को एकत्रित करना, सूचना का विश्लेषण करना, सूचना का इंटरप्रिटेशन, निर्वचन करना, उसे निष्कर्ष निकालना। तो बोला अनुसंधानकर्ता जब पहली बार प्रारंभ से अंत तक, शुरू से लेकर के अंत तक बिल्कुल नए सिरे से, कैसे? बिल्कुल नए सिरे से एकत्रित समंक को प्राथमिक समंक कहा जाता है। अनुसंधानकर्ता जो होती हैं, अनुसंधानकर्ता के द्वारा पहली बार प्रारंभ से अंत तक बिल्कुल नए सिरे से, उसमें कहीं भी आप खुद गए, वहां पर जो सूचना थी उसको आपने कलेक्ट किया, उसे अंक के रूप में व्यक्त किया। नहीं, जैसे पता चला कि भाई TEJAS ACADEMY है और वहाँ पर अच्छे खासे रिजल्ट्स आ रहे हैं बच्चों के, तो ये सूचना कहीं ना कहीं आपको मिली। इस सूचना को कलेक्ट करने के लिए आप यहाँ आए, सूचना कलेक्ट किया कि किस बच्चे का कितना मार्क्स आया, किसका 100 आया, किसका 200 आया, किसका कितना आया, और फिर उसे जब आपने मान लीजिए सूचना थी उसको आपने क्या कर दिया, अंक के माध्यम में आपने व्यक्त कर दिया है। तो जैसे ही सूचना को अंक के माध्यम में व्यक्त किया गया तो क्या बन जाएगा, समंक बन जाएगा। और ये कैसा समंक बनेगा? तो सर ये प्राथमिक समंक बनेगा। कैसा समंक बनेगा? प्राथमिक समंक। क्यों? क्योंकि यह बिल्कुल नए सिरे से अनुसंधानकर्ता द्वारा खुद जाकर कलेक्ट किया गया है। इसके बाद होती है द्वितीयक समंक। क्या होती है द्वितीयक समंक? Secondary data. बोला कि जब अनुसंधानकर्ता पहले से ही अन्य व्यक्तियों या संस्थाओं द्वारा एकत्रित एवं प्रकाशित की जाने वाली समंकों का उपयोग करता है उसे द्वितीयक समंक कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? द्वितीयक समंक कहते हैं। मतलब जो पहले से ही किसी और ने कलेक्ट किया हुआ है उस चीज को आप यूज कर रहे हैं तो उसे क्या कहेंगे? सेकेंडरी डेटा कहेंगे। क्या कहेंगे उसको? सेकेंडरी डेटा कहेंगे। अब इसको थोड़ा सा एग्जांपल लेकर समझाता हूँ। ये मेरा नोट्स है, मैंने खुद पहले इसको बनाया था, हाथ से लिखा है।
ये नोट्स मेरे लिए क्या होगा? प्राइमरी डेटा कहलाएगा। ये नोट्स मेरे लिए क्या कहलाएगा? Primary data. क्योंकि जो हमारे पास सूचना थी उसको मैंने शब्द के रूप में, उसको हमने अंक के रूप में व्यक्त किया है, खुद नए सिरे से, खुद कोई उसमें कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं थी। तो ये क्या है हमारे लिए? ये हमारे लिए प्राइमरी सोर्स ऑफ डेटा या प्राइमरी, इसको क्या कहेंगे? प्राइमरी डेटा कहेंगे। लेकिन सेकेंडरी डेटा किसे कहेंगे? तो बोला कि सेकेंडरी डेटा वो डेटा है जब मान लीजिए आप खुद नहीं कलेक्ट कर रहे हो, बस मेरा नोट्स पढ़ रहे हो और आप क्या कर रहे हो? एग्जाम दे रहे हो, तो आपके लिए क्या हो जाएंगे? सेकेंडरी डेटा हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे आपके लिए? Secondary data. समझे बात? अंजलि, चेतना, रूपम, लक्ष्मी और भी जो जुड़े हुए हैं व्यक्ति, समझ रहे हैं ना बात को अच्छे से? चलिए बहुत बढ़िया, ठीक। अब क्या करेंगे? सबसे पहले कलेक्शन ऑफ डेटा। हम क्या करते हैं स्टैटिस्टिक्स के अंदर? तो सबसे पहले डेटा का कलेक्ट करते हैं। क्या करते हैं डेटा को? सर डेटा को कलेक्ट किया जाता है। मतलब किसी अनुसंधान क्षेत्र से संबंधित सूचनाओं को अंकों के रूप में व्यक्त किया जाता है तो उसे समंकों का संकलन कहा जाता है। कहा ना मैंने अभी कि आपको एक सूचना मिली कि फन्ना संस्थान है दरभंगा में जिसका अच्छा रिजल्ट आया, आपको सिर्फ ये सूचना मिली अच्छा रिजल्ट आया है, आप यहाँ आए और हमसे पूछे कि सर किसके कितने बच्चों का आपका रिजल्ट आया है, नहीं तो हमने आपको ये भी बताया कितने बच्चों का रिजल्ट आया है, साथ ही साथ कितने बच्चों ने कितने मार्क्स गेन किए हैं ये भी मैं बता रहा हूँ। आप सबको आप क्या कर रहे हैं, उसको एक अंक के माध्यम से शब्द के रूप में उसको सजा करके बना रहे हैं। ये क्या कहलाएगा? डेटा कहलाएगा। क्या कहलाएगा? डेटा कहलाएगा। इसके बाद आएंगे अगले समंकों का वर्गीकरण। अगले बार क्या किया जाता है स्टैटिस्टिक्स के अंदर? समंकों, जो समंक हमने कलेक्ट किए हैं, जो डेटा हमने कलेक्ट किए हैं उसको क्या करेंगे? वर्गीकृत करेंगे। कैसे? तो बोला कि संकलित किए गए समंकों को, किसको? संकलित किए गए समंकों को विश्लेषण योग्य बनाने हैं, तो विश्लेषण योग्य नहीं, विश्लेषण योग्य मतलब उसको एनालाइज करने योग्य बनाने हेतु समंकों को अव्यवस्थित रूप से व्यवस्थित रूप में परिवर्तन करना समंकों का वर्गीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? समंकों का वर्गीकरण कहलाता है। क्या, कब? तो बोला कि संकलित किए गए समंकों को, जब हमने समंकों को संकलित कर लिया है तो संकलित किए गए समंकों को किस योग बनाने हेतु? विश्लेषण योग बनाने हेतु। किस योग बनाने हेतु? विश्लेषण, मतलब उससे हम एनालिसिस कर सकते उस हिसाब से। तो अब मान लीजिए आपने क्या किया, सूचना समेटी, तो आपने लिख दिया कि देखो 50 वाले, 50 से कम वाले इस तरफ, 50 से ज़्यादा वाले, इस तरह सजा लिया। 50 से कम वाले कितने बच्चे हैं, 50 से ज़्यादा वाले कितने बच्चे हैं, तो पता चला कि 50 से कम वाले 5 बच्चे हैं और यहाँ पर कितने हैं, 6 बच्चे हैं। अब इस तरह से जो क्लासीफाई कर लिया आपने डाटा को, वर्गीकृत कर लिया है, तो इसको एनालाइज करने में क्या होंगी, थोड़ी आसानी हो जाएगी, नहीं? और अगर मान लीजिए मैं खिचड़ी पूरा मतलब सब कुछ मिला मिला जुला हुआ सीधा आपके पास पेश कर दूँ, क्या आप उसे ढंग से एनालाइज कर पाओगे क्या? नहीं सर, कैसे कर पाएंगे? क्योंकि डेटा क्या है, बिल्कुल मिश्रित अवस्था में है, वो मिक्स है।
अगर आप उसको सेपरेट कर देते हैं, उसको क्या करते हैं, क्लासीफाई कर देते हैं, नहीं अलग अलग आधार पर उसे बांट देते हैं, तो फिर वो क्या हो जाएगा, अच्छे तरीके से अव्यवस्थित रूप से कहाँ पे आ जाएगा, व्यवस्थित रूप से, और फिर उसे एनालाइज करना आसान हो जाता है। चलिए, समंकों को वर्गीकृत करने के लिए विभिन्न सांख्यिकीय श्रेणी को यूज किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। क्या किया जाता है? जब क्या करते हैं हम, जब डेटा समंक को क्या करते हैं, वर्गीकृत करते हैं, उस समय हम अलग अलग तरह के सांख्यिकीय श्रेणी का प्रयोग करते हैं ताकि हम डेटा को वर्गीकृत कर सकें। यही क्वेश्चंस मैंने उस दिन आपसे पूछा था। आपको मैंने अलग अलग सीरीज दिखाया और पूछा कि ये कौन सा है, ये कौन सा है, ये कौन सा है। ठीक है, आज हम पूरे जान लेंगे। सबसे पहले लगे संख्या अलग अलग सांख्यिकीय श्रेणी को प्रयोग करते हैं। अब सांख्यिकीय श्रेणी की अगर हम बात करें, किसकी बात करेंगे, सांख्यिकीय श्रेणी की बात करेंगे, स्टैटिस्टिकल सीरीज की बात करेंगे, तो बोला कि जब संकलित किए गए समंकों को विश्लेषण योग्य बनाने के लिए उसका क्रमबद्ध रूप से प्रबंधन किया जाता है। क्या किया जाता है? बोला कि जब संकलित किए गए समंकों को विश्लेषण योग्य बनाने के लिए उसका क्रमबद्ध रूप से, किस रूप से, क्रमबद्ध रूप से प्रबंधन किया जाता है, ठीक है, तो वह सांख्यिकीय श्रेणी कहलाता है। क्या कहलाता है वो? सांख्यिकीय श्रेणी। मतलब जब जो हमने समंक संकलित किए हैं उसको विश्लेषण योग्य बनाना है तो उसका हम क्रमबद्ध रूप से एक प्रबंधन कर देते हैं। क्या करते हैं? क्रमबद्ध रूप से। जैसे मान लीजिए हमने जो डेटा कलेक्ट किया था वो था ये 68, 64, 53, 52, 51, 50, 24, 26, 28। अब ये क्या है? ये तो पूरा मिक्स फॉर्म में है। ये क्या है? बिल्कुल मिक्स फॉर्म में है। अगर इसी को हम क्रमबद्ध रूप से प्रबंधित कर दें, मैनेज कर दें, जैसे इसको हम कर देते हैं, बांट देते हैं किसमें, इसको हम बांट देते हैं असेंडिंग ऑर्डर के रूप में सजा देते हैं। तो अगर असेंडिंग ऑर्डर में सजाएंगे सबसे पहले क्या आ जाएगा? असेंडिंग ऑर्डर का मतलब बढ़ते क्रम, और डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब क्या होता है? घटते क्रम। जानते हैं ना असेंडिंग और डिसेंडिंग। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब क्या होता है? बढ़ते क्रम। डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब क्या होता है? घटते क्रम। बढ़ते क्रम में सबसे पहले छोटे डेटा को लिखा जाता है, उसके बाद बड़ा डेटा, उसके बाद बड़ा डेटा, हाँ, उसके बाद कौन सा 28 हो गया, उसके बाद हो गया 50, उसके बाद 51, इसके बाद 52, इसके बाद 53। क्या हुआ?
क्या कुछ पूछ रहे हैं क्या? अच्छा, हाँ, 24, 26, 28, ठीक है ना, 24, 26, 28, 50, 51, 52, 53, 64 और 68। क्लियर भाई, है ना? 24, 26, 28, 50, 51, 52, 53, 64, 64 और 68। ये हमने जब इस तरह से इसको क्या कर दिया, क्रमबद्ध रूप से प्रबंधित कर दिया, तो ये क्या कहलाएगा? ये सांख्यिकीय श्रेणी कहलाएगा। क्या कहलाएगा भाई? सांख्यिकीय श्रेणी कहलाएगा। यहां तक बात क्लियर कि सांख्यिकीय श्रेणी में क्या कहते हैं। तो सबसे पहला काम होता है डेटा को कलेक्ट कर लेना। जब डेटा को हम कलेक्ट कर लेते हैं तो उसको विश्लेषण करने के लिए हमें उसे वर्गीकृत करना पड़ेगा, और वर्गीकृत करने के लिए उसे हमें एक क्रमबद्ध रूप से प्रबंधित करना पड़ेगा। तो जब समंकों को क्रमबद्ध रूप से प्रबंधित कर लिया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे सांख्यिकीय श्रेणी कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? सांख्यिकीय श्रेणी कहते हैं। स्टैटिस्टिकल सीरीज कहा जाता है। अब स्टैटिस्टिकल सीरीज कितने प्रकार की होती हैं? तो बोला कि सांख्यिकीय श्रेणी को रचना एवं बनावट के आधार पर निम्न तीन भागों में विभाजित किया गया है। अगर सांख्यिकीय श्रेणी की हम बात करेंगे तो उसको रचना, जिस हिसाब से उसको रचना करेंगे, बनाएंगे, और उसका जो बनावट होता है उस आधार पर उसे तीन भागों में विभाजित किया गया। कितने भागों में विभाजित किया गया है? तीन भागों में। कौन कौन है सर? तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी? सबसे पहले बात करेंगे हम व्यक्तिगत श्रेणी की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? व्यक्तिगत श्रेणी की। किसकी बात करेंगे? व्यक्तिगत श्रेणी की बात करेंगे। सबसे पहला कौन सा आता है? व्यक्तिगत श्रेणी, जिसको आप क्या कहते हैं? Individual series. क्या कहते हैं इसको? Individual series. बोला कि जब पद मूल्यों को सांख्यिकीय श्रेणी में इस प्रकार व्यवस्थित किया जाए जिससे कि विभिन्न पद मूल्यों की माप अलग अलग स्पष्ट हो जाए तो उसे व्यक्तिगत श्रेणी कहा जाता है। क्या कहता है? तो बोला कि जब पद मूल्य, जो भी टर्म आपको मिला है, जो आप समंक कलेक्ट करते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं, वहां पर अलग अलग नंबर्स आपको मिलते हैं। क्या मिलते हैं आपको? नंबर्स ढूंढने पर मिलते हैं। ये जो अलग अलग नंबर्स मिल रहे हैं, क्या मिल रहे हैं? नंबर्स मिल रहे हैं। इसे क्या कहते हैं? इसको कहते हैं पद मूल्य। इसको क्या कहते हैं? पद मूल्य, टर्म वैल्यू। क्या कहते हैं इसको? टर्म वैल्यू कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? Term value. नहीं, जो अलग अलग हमने क्या किया, अलग अलग डेटा, अलग अलग नंबर्स हमारे पास आए, उसे क्या कहेंगे? टर्म वैल्यू कहेंगे, पद मूल्य कहेंगे। बोला कि इसको इस प्रकार व्यवस्थित कर दिया जाता है कि हर एक पद मूल्य का अलग अलग मान बिल्कुल स्पष्ट हो जाए, तो उसे क्या कहते हैं? उसे व्यक्तिगत श्रेणी कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? व्यक्तिगत श्रेणी कहते हैं। जैसे अभी हमने डेटा लिखा था, मान लीजिए 24, 26, 28, 50, 51, 52, 53, 64, 68 लिखा था हमने, करेक्ट। अब ये जो है, ये जो मैंने डेटा लिख दिया, टर्म वैल्यू लिख दिया एकदम, ये क्या कहलाएगा? ये इंडिविजुअल सीरीज कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ये इंडिविजुअल सीरीज कहलाएगा। मतलब इसका मतलब ये हो गया कि 2 2 3 2 5 और 4 9 9, ये क्या है? 9 छात्रों के द्वारा प्राप्त किए गए अंक निम्नलिखित हैं। क्या कर सकते हैं इसको? ऐसे 9 छात्रों के द्वारा प्राप्त किए गए अंक निम्नलिखित हैं, ऐसे लिख सकते हैं ना इसको, कॉलम बना बना करके, मान इस तरह से, जैसे इसको ऐसे लिख सकते हैं, प्राप्तांक लिख सकते हैं 24, 26, 28, उसके बाद 50, 51, 52, 53, 64, 68, 68। ठीक है, ये प्राप्तांक हो गया और इस तरह से डेटा हमने सजा दिया है। इसे क्या कहेंगे? इसे इंडिविजुअल सीरीज कहेंगे। क्या कहेंगे इसको? इंडिविजुअल सीरीज कहेंगे। नहीं, इसमें हर अलग अलग टर्म वैल्यू का मान अलग अलग बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है। क्या हो रहा है? अलग अलग स्पष्ट हो रहा है। बात समझे? बात समझे सबको? लक्ष्मी, चेतना जो भी हैं, फटाफट हाँ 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 हाँ, यस यस, या अगर नहीं समझे तो फिर से नो। हाँ, क्लास में एकदम बोलते रहेंगे, जीवंत भाव रहता है उससे। फिर या तो इसको इस तरह से भी दिखा सकते हैं, दो कॉलम बना लिया, एक तरफ हमने लिख दिया रोल नंबर, क्या लिख दिया? रोल नंबर लिख दिया, कितना? 1 2 3, उसके बाद 4 5, इस तरह जितने भी लिखने हैं। 3 को आया मान लीजिए 30 मार्क्स, 20 को 15 मार्क्स, इसको 16 मार्क्स। इस तरीके से जो डेटा दिया गया है जिसमें हर एक टर्म वैल्यू का मान अलग अलग बिल्कुल स्पष्ट हो जाए, उसे हम क्या कहेंगे? उसे व्यक्तिगत श्रेणी कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा उसको? व्यक्तिगत श्रेणी कहा जाएगा। बिल्कुल बात क्लियर। चलिए अगली बात करेंगे दूसरी श्रेणी की। अगला हमारा क्या अलग टाइप आएगा, क्या नाम है इसका? तो सर इसका नाम है खंडित श्रेणी। इसको क्या कहते हैं? खंडित। नाम से ही स्पष्ट है, खंडित मतलब इसको दो भाग में खंड कर देना, बांट देना। बोला कि जब समांकों को सांख्यिकीय श्रेणी में इस प्रकार व्यवस्थित किया जाए जिससे कि एक निश्चित मूल्य वाले विभिन्न पद मूल्यों की संख्या अलग अलग स्पष्ट हो जाए तो उसे खंडित श्रेणी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जब समंकों को सांख्यिकीय श्रेणी में इस प्रकार व्यवस्थित किया जाए कि जिससे कि एक निश्चित मूल्य वाले, मतलब एक निश्चित मूल्य वाले जो अलग अलग पद मूल्य हैं, एक निश्चित पद वाले एक सॉरी मूल्य वाले विभिन्न पद मूल्यों की संख्या अलग अलग स्पष्ट हो जाए, मतलब जो अलग अलग टर्म वैल्यू है उसकी संख्या कितनी है। ऐसा तो जरूरी नहीं है कि 24 मार्क एक ही व्यक्ति का आया होगा, और भी तो व्यक्ति हो सकते हैं या नहीं हो सकते, कुछ और भी तो व्यक्ति हो सकते हैं जिसका 24 मार्क आया होगा। मान लीजिए 15 आया है इसका दूसरे का, तो 15 किसी और का भी आ सकता है, ऐसा हो सकता है ना, बिल्कुल। तो जब अलग अलग पद मूल्य हैं हमारे पास, क्या है, अलग अलग पद मूल्य, और उस पद मूल्य की संख्या दी हुई कितनी, 24 कितनी बार आया है, 30 कितनी बार आया है, 40 कितनी बार आया है। तो अलग अलग पद मूल्यों की संख्या अलग अलग स्पष्ट करनी हो तो उसे हम क्या कहेंगे, डिस्क्रीट सीरीज कहेंगे। क्या कहेंगे उसको, डिस्क्रीट सीरीज कहेंगे। आप इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं। अब क्या कर दिया हमने, तो अब हमने यहाँ पर लिख दिया मार्क्स और इस तरफ लिख दिया नंबर ऑफ स्टूडेंट। जब एक ही मार्क एक से ज़्यादा स्टूडेंट के रहेंगे तो हम क्या अपना लेंगे, वहाँ पर हम डिस्क्रीट सीरीज अपना लेंगे। 10 मार्क्स वाले कितने बच्चे हैं सर, 10 मार्क्स वाले 12 बच्चे हैं। 20 मार्क्स वाले कितने बच्चे हैं, 25 बच्चे हैं। 30 मार्क्स वाले कितने बच्चे हैं सर, 15 बच्चे हैं। 40 मार्क्स वाले कितने बच्चे हैं सर, 40 मार्क्स वाले 18 बच्चे हैं। इस तरीके से डेटा को अरेंज कर देना, इसे क्या कहते हैं, इसे डिस्क्रीट सीरीज कहा जाएगा सर। क्या कहा जाएगा इसको, डिस्क्रीट सीरीज। जहां पर अलग अलग पद मूल्यों की 10 मार्क्स, मान लीजिए एक पद मूल्य ये हो गया, इसके संख्या कितने हैं 12। 20 पद मूल्य वाले कितने संख्या है 25, कितने छात्र हैं 25। 30 पद मूल्य 30 मार्क्स वाले कितने स्टूडेंट हैं 15। 40 मार्क्स वाले कितने स्टूडेंट हैं सर 18। तो अलग अलग पद मूल्यों वाले नहीं, अलग अलग पद मूल्यों वाले कुल संख्याओं को जब अलग से स्पष्ट करनी हो, क्या करनी हो, अलग से स्पष्ट करनी हो तो उसे क्या कहा जाता है, उसे डिस्क्रीट सीरीज कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसको, डिस्क्रीट सीरीज, खंडित श्रेणी कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसको, खंडित श्रेणी कहा जाता है। बात समझ में आ रहा है ना अलग। चलिए अगले सीरीज की बात करते हैं। अगला सीरीज है हमारा सतत श्रेणी, कॉन्टिन्यूअस सीरीज। बोला जब समंकों को सांख्यिकीय श्रेणी में इस प्रकार व्यवस्थित किया जाता है जिससे निश्चित वर्गांतर नहीं, इसको क्या पढ़ेंगे? वर्गांतर। वर्गांतर मतलब दो अलग अलग वर्ग के बीच में अंतर के रूप में। वर्गांतर वाले पद मूल्यों की संख्या अलग अलग स्पष्ट हो जाए। वहां पर क्या थी पहले वाले में, ध्यान रखिएगा, केवल पद मूल्य को अलग अलग स्पष्ट करना था। तो हमने क्या अपनाया? तो सर हमने अपनाया इंडिविजुअल सीरीज। जब अलग अलग पद मूल्य वालों के पद मूल्यों और उसकी कुल संख्या को अलग अलग स्पष्ट करना था, तो हमने क्या अपनाया? हमने सर डिस्क्रीट अपनाया। क्या अपनाया हमने? Discrete series. इसके बाद अब अलग अलग पद मूल्यों वाले जो वर्गांतर हैं, क्या है? वर्गांतर हैं, उसको अलग अलग स्पष्ट करनी है, तो उसे क्या कहा जाएगा? उसके लिए जो श्रेणी बनाई जाएंगी उसे सतत श्रेणी कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है? सतत श्रेणी कहा जाता है। बोला इसका निर्माण निम्नलिखित दो प्रकार से किया जाता है। क्या बात करें सर, अब इसका भी अलग अलग प्रकार है। बिल्कुल यहीं पर लॉजिक है, यहां बहुत ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि कंफ्यूज करने के लिए वो क्या करता है, इस तरह के क्वेश्चंस को देता है कि आप कंफ्यूज कर जाएं। हमें कंफ्यूज नहीं करनी है। क्या है? हमें कंफ्यूज नहीं करनी है। क्या है? तो बोला कि सतत श्रेणी जब बनाते हैं तो इस तरह से बनाते हैं, नहीं, 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, इस तरह से एक रेंज बना लेते हैं। क्या कहते हैं इसको? रेंज। एक रेंज बना लेते हैं। किसके बीच में? तो मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में, मिनिमम मैक्सिमम के बीच में। 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, इस तरह से। और उसमें कितने लोग इसमें शामिल हो रहे हैं, मतलब 10 से 20 के बीच में कितने लोग, 0 से 10 के बीच में कितने लोग हैं? 2 लोग हैं। 10 से 20 के बीच में कितने लोग हैं? 4 लोग हैं। 20 से 30 के बीच में कितने लोग हैं? मान लीजिए 6 लोग हैं। इस तरीके से नंबर ऑफ स्टूडेंट हम यहां पर काउंट कर लेते हैं। चलिए बात करेंगे। बोला कि इसके लिए दो विधि अपनाई जाती है। कौन कौन सी विधि? दो विधि। एक होती है अपवर्जी विधि। क्या कहते हैं इसको? अपवर्जी विधि, एक्सक्लूसिव मेथड। क्या कहते हैं इसको? एक्सक्लूसिव मेथड। ठीक है। बोला कि इस विधि के तहत वर्गांतर की ऊपरी सीमा वाले पद मूल्यों को वर्गांतर में शामिल नहीं किया जाता। एक्सक्लूसिव नाम ही से अति है, स्पष्ट है। एक्सक्लूसिव मतलब एक्सक्लूड करना, बाहर रखना, उसको शामिल नहीं करना। तो क्या कहा जाता है? बोला इस विधि के तहत वर्गांतर की ऊपरी सीमा वाले पद मूल्यों को वर्गांतर में शामिल नहीं किया जाता है। क्या किया जाता है? वर्गांतर में शामिल नहीं किया जाता है, क्योंकि वर्गांतर की ऊपरी सीमा अगले वर्गांतर की न्यूनतम सीमा होती है। अब ये बड़ा सा कंफ्यूजन नहीं कर दिया टर्म, चलिए उसको स्पष्ट करते हैं।
एक एक लाइन बोला कि इसके तहत वर्गांतर की ऊपरी सीमा, ऊपरी सीमा क्या हो जाएंगी, ये हो गई ऊपरी सीमा ना मैक्सिमम, और ये क्या हो गई, ये हो गई निचली सीमा, ये ऊपरी ये निचली। तो बोला कि इसके तहत वर्गांतर की ऊपरी सीमा 10 को काउंट नहीं किया जाता है। मतलब जब हम ये पता करेंगे ना कि 0 से 10 के बीच में कितने हैं, तो केवल काउंट कहां से करेंगे, 0 से लेकर 9 तक। कितने तक काउंट करेंगे, 0 से लेकर के 9 तक। इस विधि के तहत वर्गांतर के ऊपरी सीमा वाले, जो वर्गांतर के ऊपरी सीमा वाले पद मूल्य हैं उसको काउंट नहीं किया जाता। क्या किया जाता है, उसको काउंट नहीं किया जाता है। फिर से दोहरा, उसको काउंट नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि अगले वाली जो क्या होगी वर्गांतर होती हैं उसमें यही वैल्यू देखने को मिलता है, है ना, 0 से 10, 10 से 20। क्या यहां पर सर 10 को काउंट किया जाएगा? बिल्कुल काउंट किया। यहां 10 से लेकर कहां तक काउंट किया जाएगा, 19 तक। 20 को काउंट नहीं किया जाएगा। 20 को कब काउंट किया जाएगा, 20 से 30 के बीच में। इस बात को पकड़े आप लोग, समझे, कैच किया इस बात को, क्या कह रहा है रूपम, चेतना, लक्ष्मी, अच्छा समझ गए। चलिए, तो इसके तहत क्या करते हैं, जो वर्गांतर की निचली सीमा क्या है, वर्गांतर की जो ऊपरी सीमा है उसको हम काउंट नहीं करते। क्या करते हैं, वर्गांतर की ऊपरी सीमा को काउंट हम नहीं करते हैं, है ना, क्योंकि जो उसकी ऊपरी सीमा होती है वही अगले वर्गांतर की निचली सीमा होती है। अपवर्जी विधि कैसे समझेंगे कि अपवर्जी विधि से बनाया गया है? तो बोलेंगे जिस सतत श्रेणी के तहत पहले वाले वर्गांतर की ऊपरी सीमा अगले वाले वर्गांतर की निचली सीमा बन जाती है उसे अपवर्जी विधि कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा उसे, क्या बनेंगे, अपवर्जी विधि। मतलब वह सतत श्रेणी जिसके तहत पहले वाले वर्गांतर की ऊपरी सीमा अगले वाले वर्गांतर की निचली सीमा बन जाती हो उसे क्या कहा जाएगा, उसे अपवर्जी विधि कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा उसके, अपवर्जी विधि कहा जाएगा। करेक्ट है? कोई प्रॉब्लम इसको समझने में कोई समस्या बाबू? नहीं ना, नहीं। चलिए अगली बात करेंगे किस पर, समावेशी विधि के बारे में। किस पर बात करेंगे हम, समावेशी विधि के बारे में। क्या बात करेंगे, किसके बारे में, समावेशी विधि के बारे में। समावेशी विधि क्या कहलाती है? बोला इस विधि के तहत सतत श्रेणी तैयार करते समय वर्गांतर के न्यूनतम सीमा के साथ साथ उसकी अधिकतम सीमा वाले पद मूल्य को भी वर्गांतर में शामिल किया जाता है। और वहां पर जो वर्गांतर लिखी होंगी वो कुछ अलग तरह के दिखेंगी। 1 से 10, और दूसरी वर्गांतर कितने, 11 से 20, तीसरी वर्गांतर 21 से 30। इसके तहत जब नंबर को इंक्लूड करने की बात आएगी, किसकी बात आएगी, नंबर को इंक्लूड करने की बात आएगी, तो एक को भी काउंट किया जाएगा और 10 को भी काउंट किया जाएगा। बोलेंगे क्यों सर? क्योंकि यहां 10 को और काउंट नहीं करेंगे तो यहां तो काउंट नहीं कर पाएंगे ना, क्योंकि यहां पर क्या करना होता है, अगले वाले वर्गांतर में ऊपर निचली सीमा क्या हो गई, बदल गई है, एक बढ़ गई है। मतलब वह सतत श्रेणी जिसके तहत पहले वाले वर्गांतर की ऊपरी सीमा और अगले वाले वर्गांतर की निचली सीमा के बीच कितने का अंतर हो, उससे दोनों अलग अलग सेपरेट देखें, एक अंक का अंतर हो या जितने का भी हो, दो का मान लीजिए दो का अंतर हो सकता है, एक का अंतर हो, दोनों अलग अलग दिख रहे हैं आपको, क्या दिख रहे हैं, अलग अलग। वहां पर 0 10 से 20, यहाँ कितना था 1 से 10, 11 से 20, 21 से 30, मतलब ये क्या है, बिल्कुल अब एक दूसरे से हम बिल्कुल अलग हो गए। यहाँ पर दिख रहा है क्या एक जैसा आपको दिख रहा है, एक जैसा कभी भी नहीं ना। यहाँ पर 1 से 10 दिख रहा है, 11 से 20 दिख रहा है, 21 से 30 दिख रहा है, अगले बढ़ाएंगे तो कितना, 31 से 40। मतलब अगले वाले वर्गांतर को दूसरे वाले से कोई लेना देना नहीं है, दूसरे वाले वर्गांतर को तीसरे वाले से कोई लेना देना नहीं है, तीसरे वाले वर्गांतर को चौथे वाले से कोई लेना देना नहीं है, है ना। ये यहाँ पर स्पष्ट रूप से आपको क्या हो रहा है, दिख रहा है। और इसके तहत पहले वाले वर्गांतर में एक को भी काउंट करेंगे, क्या करेंगे, एक को भी काउंट करेंगे और 10 को भी काउंट करेंगे। इस वाले में 11 को भी काउंट करेंगे, 20 को भी काउंट करेंगे, 21 को भी काउंट करेंगे, 30 को भी काउंट करेंगे, 31 को भी काउंट करेंगे, 40 को भी काउंट करेंगे। बात समझे? लेकिन अपवर्जी विधि में क्या, अपवर्जी विधि में क्या थी, वहां पर एक्सक्लूड कर दिया जाता था, वर्गांतर की जो ऊपरी सीमा थी उसको काउंट नहीं किया जाता था। क्यों? क्योंकि रीजन ये था कि पहले वाले वर्गांतर की जो ऊपरी सीमा थी वहीं अगले वाले वर्गांतर क्या बन जाती थी, निचली सीमा बन जाती थी। क्या बन जाती थी, निचली सीमा। इसीलिए इसमें काउंट नहीं करके उसको अगले वाले में काउंट किया जाता था। बात क्लियर सब टू यहां तक? यस। चलिए आज आपको बहुत धमाकेदार चीज सिखाता हूं। वैसे तो सब कुछ धमाकेदार ही सिखा रहा हूं, लेकिन उससे भी कुछ धमाकेदार है ना, मजा आ रहा है ना? ठीक है, चलिए चलो यहां पर लिखा हुआ 1 से 10, 11 से 20, 21 से 30, 31 से 40, उसके बाद 41 से 50, 51 से 60, 61 से 70 और 71 से 80। इस तरह से और भी कर सकते हैं, नहीं, 81 से 90 और 91 से 100 हो गया ना। यहाँ तक 1 से लेकर 100 तक को मैं क्या बोल गया, वर्गांतर में बांट दिया। किसमें बांट दिया, वर्गांतर में। क्लियर। लेकिन अगर ये आपसे पूछेगा कि ये कौन सी विधि है, अपवर्जी है, समावेशी है, कौन सी है? 1 से 10, 11 से 20, 21 से 30, किसके हैं? ये कौन सी विधि है? समावेशी विधि। क्यों? क्योंकि यहां पर नहीं, निचली सीमा के साथ साथ ऊपरी सीमा को भी क्या किया जाता है सर, काउंट किया जाता है। ऊपरी निचली सीमा के साथ ऊपरी सीमा को भी काउंट किया जाता है। एक को भी काउंट किया इस वर्गांतर में, एक को भी इंक्लूड किया जाएगा, 10 को भी इंक्लूड किया जाएगा, इस वाले में 11 को भी इंक्लूड किया जाएगा, 20 को भी, 21 को भी, 30 को भी, इस तरह से इंक्लूड सबको करेंगे। लेकिन जब क्वेश्चन बनाने की बारी आती है ना, तब इस सीरीज से क्वेश्चन सॉल्व करने में बड़ी परेशानी होती है, इसे सॉल्व नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें क्या है, वर्गांतर की जो ऊपरी सीमा है, नीचे यहाँ पर ऊपरी, यहाँ पर निचली सीमा अलग है, यहाँ पर ऊपरी सीमा अलग है, यहाँ पर निचली सीमा अलग है, यहाँ पर ऊपरी सीमा अलग है। इस तरह से जो बिल्कुल अलग अलग दिख रहा होता है, जिस वजह से हम क्या कर सकते हैं, क्या कर पाते हैं, क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत दिक्कत होती है। लेकिन अगर फिर वो इस तरह से रहे तो फिर क्वेश्चन को सॉल्व करने में नहीं प्रॉब्लम। 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, इस तरीके में फिर प्रॉब्लम नहीं आती है। ठीक है। तो अब कहता है क्वेश्चन में कि यह क्या है, समावेशी विधि है। ये क्या है, समावेशी विधि है। तो अगर ये समावेशी विधि है तो आप क्या करिए, इसको अपवर्जी विधि में पहले बांटिए। क्वेश्चन को सॉल्व करने क्या करने पड़ेंगे, इसको अपवर्जी विधि में बांटने पड़ेंगे। क्या करने पड़ेंगे, अपवर्जी विधि में से बांटना होगा। सर ये अपवर्जी विधि में कैसे बटेगा? अपवर्जी विधि में इसको ट्रांसफर करना पड़ेगा, है ना। कैसे करेंगे, कोई आइडिया आप लोगों को पता हो कुछ? नहीं? चलिए कैसे बनाते देखिए, कुछ नहीं कर, हाँ कुछ कहना चाहते हैं कोई?
नहीं। चलिए इसको कैसे सॉल्व करें, ध्यान से देखिए। करते क्या, इसको अपवर्जी विधि में ले जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको और इसको दोनों को सेम बनाना होगा, तभी होंगे ना अपवर्जी विधि, क्योंकि पहले वाले की जो ऊपरी सीमा होती है दूसरे वाले क्या हो जाएंगी, निचली सीमा बन जाएंगी। तो इसीलिए सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर मत देखिए, पहले वाले में से क्या करना है, 0.5 घटा लेना है, ध्यान रखिएगा, निचली सीमा से 0.5 घटा लेने हैं और ऊपरी सीमा में क्या करना है, 0.5 जोड़ देना है। ये रूल है, इस हिसाब से ट्रांसफर करते हैं। क्या करना, दोनों है ना, इसमें से 0.5 घटा लेना, इसमें 0.5 जोड़ देना। तो अगर 0.5 यहाँ घटाएंगे और जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक में से 0.5 गया तो कितना हो जाएगा 0.5, और 10 में 0.5 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 10.5, 10.5। बात समझिए। फिर अगले वाले में इसी तरह से करना है, क्या 11 में से 0.5 घटाने हैं और 20 में क्या करना है 0.5, 20 में क्या करना है 0.5 जोड़ देना है। निचली सीमा में से क्या करना है 0.5 घटाना है, ऊपरी सीमा में क्या करना है 0.5 जोड़ देना है। तो जैसे 0.5 जोड़ेगा तो क्या पर यहां से कितना बन जाएगा 10.5 और 20.5। अब देखिए इसकी जो ऊपरी सीमा थी वो इसकी निचली सीमा बन गई है ना, दोनों एक जैसा बन गया कि नहीं? हाँ। इसके बाद यहां पर कितना 21 में से फिर क्या करेंगे 0.5 घटा लेंगे और 30 वाले में क्या करेंगे 0.5 जोड़ देंगे। अब ये 0.5 का ही खेल क्यों होता है वो भी बता देता हूं क्यों होता है खेल। ये कितना हो जाएगा, हाँ एग्जैक्टली, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, यही चाहते हैं हम, इसी तरह की जो सब बेटियां चाहते हैं, बाकी पहले से ही आज मन खुश करे। किसने, चेतना ने कहा था। चलिए 31 में से फिर क्या करना है 0.5 घटाना है और फिर 40 में क्या कर देना है 0.5 जोड़ देना है, तो कितना हो जाएगा 30.5 से ये बन जाएगा कितना 30.5 से लेकर के रेंज कितनी बढ़ जाएगी इसकी 40.5 तक, कितने हो जाएंगे 40.5 तक। अगली वाले भी ऐसे ही कर सकते हैं, क्या हो जाएगा 41 में से 0.5 घटा लेने हैं और 50 में 0.5 क्या कर देना है जोड़ देना है, कितना हो जाएगा? तो हो जाएगा 40.5 से कितना 50.5, ठीक है। फिर अगला वाला देखेंगे, इसमें क्या करेंगे, 51 में से 0.5 घटाएंगे और 60 में 0.5 ऐड करेंगे। तो जैसे 51 में से 0.5 मतलब आधा घटा लेंगे तो कितना बचेगा 50.5, और यहाँ से कितना बचेगा 60.5। ठीक है, यहाँ पर फिर 61 में से 0.5 घटाएंगे और 70 में 0.5 ऐड करेंगे। 61 में से घटाएंगे कितना हो जाएगा, 70 में 0.5 ऐड करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 60.5 और 70.5। यहाँ पर कितना हो जाएगा फिर 71 में से 0.5 घटाएंगे और 80 में क्या करेंगे 0.5 जोड़ेंगे, क्या बन जाएगा सर, ये बन जाएगा 70.5 से 80.5। फिर यहाँ से कितना 81 में से क्या करेंगे 0.5 घटाएंगे और 90 में 0.5 ऐड करेंगे, कितना हो जाएगा यहाँ पर 80.5 टू 90.5, 90.5। फिर यहाँ पर क्या करेंगे 91 में से 0.5 घटाएंगे और 100 में क्या करेंगे 0.5 ऐड करेंगे, क्या हो जाएगा 90.5 टू 100.5। ठीक है, बात समझे सब कोई, कहीं कोई दिक्कत? रूपम, अंजलि, चेतना, कुछ भी? अब हाँ, अब मान लीजिए एक में से 0.5 घटाना है, कैसे घटाते पता है ना? एक में से 0.5 घटाते एक के बाद क्या करेंगे 0 दे देंगे और फिर 0.5 यहाँ पर ऐसे। अब यहाँ से नहीं भाग लगे 10 देंगे, 10 में से 5 गया 5 और ये क्या बच गया 0, 0.5। ठीक है, 51 में से 0.5 घटाना है तो कैसे घटाते हैं, मान लीजिए 51 में से घटाना है तो 51.0, क्योंकि अंक के बाद दशमलव देखिए 0 भी देंगे तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्या होगा उसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो 51 में से 0.5 तो 51.0 और घटे 0.5 तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर नहीं लगेंगे, 0 में से 5 तो नहीं घटेगा, तो यहाँ से इसको 10 देंगे, 10 में से 5 गया 5 और ये हो गया अब 0, नहीं कितनी हो जाएंगे 0, कितना बचेगा 50.5, कितना हो गया 50.5, है ना। 50.5 में क्या कर देंगे, 0.5 ऐड कर देंगे, 51 हो जाएगा। बात क्लियर सब कुछ यहाँ तक? तो जैसे ही अगर समावेशी विधि वाला अगर सतत श्रेणी दिया रहता है तो आपको क्या कहता है, क्या कहता है कि आप इसे अपवर्जी विधि में कन्वर्ट करिए। क्योंकि अपवर्जी विधि में कन्वर्ट करने के बाद देखिएगा, पहले वाले की जो ऊपरी सीमा वो इसके बाद निचली सीमा, इसकी जो ऊपरी सीमा वो उसकी निचली सीमा, इसकी जो ऊपरी सीमा इसकी निचली सीमा, ऊपरी निचली, या इसकी जो पिछले वाले की जो ऊपरी सीमा है वो आगे वाले की निचली सीमा है, इसकी जो ऊपरी सीमा है इसकी निचली सीमा है, इसकी जो ऊपरी सीमा है इसकी निचली सीमा है, इसकी जो ऊपरी सीमा है इसकी निचली सीमा है, इस तरह से, है ना। मतलब ये क्या बन गया अब, बिल्कुल और बिल्कुल क्या बन गया है, क्या बन गया है, अपवर्जी विधि बन गया है। समावेशी विधि में जो वर्गांतर होते हैं, जो पद मूल्यों के वर्गांतर होते हैं, उसके सबसे ऊपरी सीमा और निचली सीमा दोनों को क्या किया जाता है, इंक्लूड किया जाता है, दोनों को हम लेते हैं। लेकिन अपवर्जी विधि के अंदर ऊपरी सीमा को, वर्गांतर के पद मूल्यों के जो वर्गांतर हैं उसकी ऊपरी सीमा को क्या किया जाता है, काउंट नहीं किया जाता, इसको काउंट नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि इसको काउंट किया जाता है, मान लीजिए 1 से 10 लिखा हुआ ना, 0 से 10, तो मान लीजिए 0 से लेकर काउंट 9 तक काउंट करेंगे, लेकिन 10 को काउंट नहीं करेंगे, क्योंकि 10 को काउंट करेंगे 10 से 20, क्या क्या करेंगे, 10 से 20 में। ठीक है, यहां तो कोई समस्या नहीं। अगले बढ़ते नोट्स की तरफ। इसके बाद सांख्यिकीय विश्लेषण की बात की गई। किसकी बात की गई? सांख्यिकीय विश्लेषण की बात की गई। कि सांख्यिकीय विश्लेषण में क्या क्या आएंगे, तो बोला अनुसंधान के लक्षित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए समंक श्रेणियों को विभिन्न समंकों के बीच जो संबंध स्थापित किया जाता है उसे सांख्यिकीय विश्लेषण कहते हैं। अब मान लीजिए सांख्यिकी को क्या कर लिया आपने, समंकों को बांट लिया, समंक क्या कर लिया, बांट लिया। और जो अनुसंधान के हमारे लक्षित उद्देश्य, जो हमारे लक्ष्य हैं, उस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए समंक श्रेणियों को विभिन्न समंकों के बीच जो संबंध स्थापित किया जाता है उसे सांख्यिकीय विश्लेषण कहा जाता है। मतलब डेटा को आपने जो क्या किया है, वर्गीकृत कर लिया है, उसके बीच क्या करना है, संबंध बनाना है। क्या बनाना है आप, संबंध, रिलेशन बनाना है। क्योंकि विश्लेषण करना मतलब क्या होता है, एक दूसरे को एक दूसरे से कोरिलेट करना, कि यह इससे कैसे संबंधित है, यह उससे कैसे संबंधित है। तो ये जो संबंध बनाने की बात आएगी वो कहाँ पर आएगी सर, वो संबंध बनाने की बात सांख्यिकीय विश्लेषण में आएगी। कहाँ पर आएगी? सांख्यिकीय विश्लेषण के अंतर्गत आएगी, जिसके लिए उस संबंध को बनाने के लिए हम अलग अलग विधि अपनाएंगे। क्या बनाएंगे? अलग अलग विधि अपनाएंगे। वो विधि कौन कौन सी होंगी? तो वो विधि होंगी केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। वो विधि क्या होंगी? विभाजन मूल्य, पार्टीशन वैल्यू। वो विधि क्या होंगी? मेजर ऑफ डिस्पर्शन। वो विधि क्या होंगी? मेजर ऑफ स्क्यूनेस, विषमता की माप। वो विधि क्या होंगी? मेजर ऑफ मूवमेंट्स। वो विधि क्या होंगी? मेजर ऑफ कुर्टोसिस और इंडेक्स नंबर। मतलब आपको स्टैटिस्टिक्स के अंदर इतने सारे, इतने चैप्टर्स पढ़ने हैं, कहां से लेकर के 1 से लेकर के 7 तक।
ये पूरा का पूरा चैप्टर क्या बनाता है? जो भी डेटा हमने कलेक्ट किया है उसके अंतर्गत सभी समंकों के बीच संबंध स्थापित करने के लिए, किसका क्या स्थापित करने के लिए? संबंध स्थापित करने की बात कहता है। बात समझे? जो भी हमने डेटा कलेक्ट किया उसको सांख्यिकीय विश्लेषण के अंतर्गत उसको उसमें संबंध बनाने के लिए, क्या करने के लिए? संबंध बनाने के लिए इन सातों चीजों को क्या किया जाता है? इंक्लूड किया जाता है। कौन कौन सा? तो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, जिसमें MEAN, MEDIAN, MODE आते हैं, पार्टीशन वैल्यू, विभाजन मूल्य, measure of dispersion, measure of skewness, measure of movements, measure of kurtosis और इंडेक्स नंबर। ये 7 चैप्टर्स हमें पढ़ने हैं स्टैटिस्टिक्स के अंदर, जिसके अंतर्गत हम समंकों के बीच संबंध को स्थापित करेंगे, जिसके लिए अलग अलग फॉर्मूला दिया गया है। जिसमें पहला जो हमारा चैप्टर है मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, उसकी चर्चा हम लोग कल करेंगे कि मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में MEAN क्या क्या आती है, इसमें MEAN निकालना। MEAN मतलब क्या होता है? जो भी डेटा हमारे पास है उसका एवरेज निकालना। क्या निकालना सर? एवरेज निकालना। क्या निकालना? एवरेज, औसत निकालना। इसके बाद मीडियन आती है, उस डेटा के ठीक बीच वाला पद कौन सा है, ठीक बीच वाला पद उसको क्या कहते हैं? मीडियन कहते हैं सर। कि ठीक बीच वाला क्या कहते हैं उसको? ठीक बीच वाला। ठीक बीच वाला क्या कहलाता है? ठीक बीच वाला मीडियन कहलाता है। और तीसरी आती है उस डेटा में कौन सी? मोड आती है, जिसको क्या कहते हैं? बहुलक कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? बहुलक कहते हैं। उस डेटा, उस पूरे समंकों में जो सबसे ज्यादा बार आया होगा, सबसे ज्यादा बार जो रिपीट हुए होंगे, सबसे ज्यादा बार जो आए होंगे, उसे मोड कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा उसको? मोड कहा जाएगा। तो कल हम लोग MEAN, MEDIAN, MODE के ऊपर चर्चा करेंगे, ठीक है। क्लियर सब कुछ पॉइंट MEAN, MEDIAN, MODE के बारे में?